नवरस का उपहार है ये गीत गजल का प्यार है। सूफी बतियाए सबसे यहाँ ये दोहों की बौछार है। अध्यात्म से जोड़े सबको, अध्यात्म से जोड़े सबको, पावनता से गुलजार है। कविताओं की ये बयार है, ये काव्य कुंज रसधार है। कविताओं की ये बयार है, ये काव्य कुंज रसधार है। ये गीत गजल का प्यार है, ये काव्य कुंज रसधार है। पावनता से गुलजार है, ये काव्य कुंज रसधार है।
नमस्कार। काव्य कुंज के इस एपिसोड में मैं कवि राजीव शर्मा आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। खुशी ऐसा इत्र है, इसे हम जितना दूसरों को लगाते हैं हमारी उंगलियां स्वतः ही उतनी महकने लगती है। खुश कैसे रहा जाए, इस बात को गीतों में, गज़लों में, शेरों में भी बताया जा सकता है। और शायरी क्या है? दिली जज्बात का इजहार है, दिल अगर बेकार है तो शायरी बेकार है। जलंधर से हमारे बीच निधि जी पधारी हुई हैं। निधि जी हमारे सेगमेंट महक शायरी के अंतर्गत अपनी बात रखने जा रही है।
खुश रहो। वंदना जी की लिखी हुई ये पंक्तियां हैं जिसे मैं आज यहाँ पर सुनाने वाली हूँ। अपनी खुशी टांगने को तुम कंधे क्यों तलाशते हो, कमज़ोर हो ये वहम क्यों पालते हो। खुश रहो कि ये काजल तुम्हारी आंखों में आकर संवर जाता है। खुश रहो, खुश रहो कि ये कालिक को तुम निखार देती हो। खुश रहो, खुश रहो कि तुम्हारा माथा बिंदिया की खुशकिस्मती है। खुश रहो कि तुम्हारा रोम रोम बेशकीमती है। खुश रहो, खुश रहो कि तुम ना होती तो क्या क्या ना होता। खुश रहो कि तुम ना होती तो क्या क्या ना होता। न मकानों के घर हुए होते, ना आसरा होता, ना रसोइयों से खुशबुएं ममता की उड़ रही होती, ना त्योहारों पर महफिलें सज रही होती। खुश रहो, खुश रहो कि तुम बिन कुछ नहीं है, तुम्हारे हुस्न से ही आसमान दिलकश और ये ज़मीं हँसी है। खुश रहो, खुश रहो कि रब ने तुम्हें पैदा खुद मुख्तार किया, फिर क्यों क्यों किसी और को तुमने अपनी मुस्कानों का हकदार किया? क्यों? खुश रहो, खुश रहो कि तुम जान लो तुम क्या हो, चाँद सूरज हरियाली हवा हो। खुश रहो, तुम खुशियाँ देती हो, खुशियाँ पा भी लो, कभी बेबाक गुनगुना भी लो। खुश रहो, अपनी मुस्कुराहटों के फूलों को अपने संघर्ष की मिट्टी से खिलने दो, अपने पंखों की ताकत को नया आसमान मिलने दो। खुश रहो। और हाँ, मत ढूंढो कंधे के सहारे सरक जाया करते हैं, अपनी खुशी टांगने को तुम कंधे क्यों तलाशती हो? कमजोर हो, ये वहम क्यों पालती हो? अपनी खुशी टांगने को तुम कंधे क्यों तलाशती हो?
तो निधि जी बता रही थी कि सबसे बड़ी निधि खुश रहने की कला को कैसे पाया जा सकता है। आइए अब हम चलते हैं हमारे दूसरे सेगमेंट में, जिसका शीर्षक है काव्य पंखुरी। काव्य पंखुरी में आपके समक्ष सुमित जी उपस्थित हो रहे हैं।
कि उनसे बाँध कर मैं अपने रिश्तों की यूँ डोर रखता हूँ कि वो अगर कहे कुछ तो उनके चरणों में मैं अपना सर रखता हूँ। और भगवान चाहे तो होने ना दे मंजिल पूरी मेरी, कि भगवान चाहे तो होने ना दे मंजिल पूरी मेरी, उनके साथ रहने के लिए मैं अपना दिल का टुकड़ा उनके पास रखता हूँ। कि बस मेरा प्रयास बस इतना रहे कि उनके साथ मेरा संगम बन जाए, कि मेरा प्रयास बस इतना सा रहे कि उनके साथ मेरा संगम बन जाए। वो देखे अगर मुझे किसी पीड़ा में तो उससे सहा बिल्कुल बना जाए। और किसी पड़ाव में अगर भटकूँ मैं मार्ग अपना, कि किसी पड़ाव में अगर भटकूँ मैं मार्ग अपना, तो वो आकर मेरे कदमों का रास्ता बन जाए। कि अगर वो देखे मुझे किसी पीड़ा में तो सहा बिल्कुल भी ना जाए। और इकलौता तू ही तो है जिससे बाँध कर मैं अपनी ये डोर रखता हूँ। अगर कहे तो कुछ तो तेरे चरणों में अपना सर रखता हूँ। एक तू ही है जिससे बाँध के मैं अपने रिश्तों की यूँ डोर रखता हूँ। अब अगली बात कुछ ऐसी है कि जब भक्त भगवान से कहता है कि एक तेरी ही आस में जीता हूँ मैं अक्सर, कि एक तेरी ही आस में जीता हूँ मैं अक्सर, कभी तो मेरा अनकहा दर्द भी तू समझ लिया कर। कि एक तेरी ही आस में जीता हूँ मैं अक्सर, कभी तो मेरा अनकहा दर्द भी तू समझ लिया कर। और सभी की तरह मेरी भी पुकार है तुझसे, कि सभी की तरह मेरी भी पुकार है तुझसे, कभी तो मेरी परेशानियों का हल भी तू ढूंढ लिया कर। तेरे संग संवारता हूँ मैं इस जगत में अपने खुद के आशानों को, कभी तो मुझसे अपना किराया भी तू पूछ लिया कर।
बिन लिए ही तूने मुझे सब कुछ दान कर रखा है, कि बिन लिए ही तूने मुझे सब कुछ दान कर रखा है, कभी तो मुझे अपने पास बुला लिया कर। और टूट कर पूरा चूर हो चुका हूँ, कि टूट कर पूरा चूर हो चुका हूँ सबके दिए हुए ज़ख्मों से, कभी तो अपने पास बुलाकर अपने सीने से तू मुझे लगा लिया कर। एक तेरी ही आस में जीता हूँ, कभी तो मेरा अनकहा दर्द भी तू समझ लिया कर।
तो अभी आपने सुमित जी से रिश्तों को लेकर अपनी बात सुनी। आइए अब हम उस सेगमेंट की तरफ चलते हैं जो आपका अपना सेगमेंट है। इस सेगमेंट का शीर्षक है विविध, और विविध में हम सुनते हैं भांति-भांति की रचनाएं हमारे श्रोताओं, हमारे दर्शकों यानी आपके मुखारविंद से। तो आज हमारे श्रोताओं के बीच से कौन-कौन कवि साथी उपस्थित हो रहे हैं और वे क्या-क्या सुनाने जा रहे हैं, इसका आनंद अब आप स्वयं लीजिए।
जन्म जन्म से कर रहे जिस प्रभु का इंतजार, वही पिता परमात्मा आए तेरे द्वार। प्रभु आ गए धरा पर सुनो साथियों, फिर ना कहना कि हमको बताया नहीं। है अवसर यही मिल लो भगवान से, फिर ना कहना कि हमको मिलाया नहीं। सुना होगा तुमने इसी देश में, प्रभु आएंगे एक दिन मनुष्य भेष में। प्रभु आ गए मगर पहचानो उन्हें, फिर ना कहना कि हमको बताया नहीं। नाम शिव है वे रहते हैं ब्रह्मलोक में, रूप बिंदु में सिंधु समाया हुआ। वो परम आत्मा शिव निराकार है, फिर न कहना कि हमको दिखाया नहीं। जिसे ढूंढता कण कण में संसार है, वही बांट रहे घर घर प्यार है। लिखने तकदीर अब प्रभु दे रहे कलम, फिर न कहना कि हमको दिलाया नहीं। अब पल दो ही पल की बची जिंदगी, लो पहचान अपने पिता को सभी। योग सीखो और नर से नारायण बनो, फिर न कहना कि हमको सिखाया नहीं। है अवसर यही मिल लो भगवान से, फिर न कहना कि हमको मिलाया नहीं।
फिर न कहना कि हमको बताया नहीं।
ऐ मन, आओ बैठ एक पल बात करते हैं। चलो इस जीवन की एक नई शुरुआत करते हैं। क्यों ऑफिस जाते वक्त तुम गुनगुनाते नहीं हो? बचपन के वो हसीन किस्से अब क्यों तुम सुनाते नहीं हो? कुछ हुआ है तुम्हें या कहीं तुम जाना चाहते हो? खुशी से बढ़कर ऐसी कौन सी मंजिल है जो तुम पाना चाहते हो? सब कुछ तो मिल गया है, फिर भी ये खोज क्यों है? अपने ऊपर रखा तुमने ये बोझ क्यों है? बहुत हुआ ये दुख और डरना, बहुत हुआ घुट घुट कर मरना। चलो फिर से एक कदम बढ़ाते हैं। देखो, सुनो, परमात्मा तुम्हें कुछ पढ़ाते हैं। तुम विश्व के आधार हो, तुम छाए बेशुमार हो, तुम सफलता के सितारे हो, जगमगाते तारे हो। ऐ मन, आओ बैठ एक पल बात करते हैं। चलो इस जीवन की फिर एक नई शुरुआत करते हैं।
तो ये था काव्य कुंज का आज का एपिसोड। हमारा ये एपिसोड आपको कैसा लगा, आप अपने विचारों से हमें अवगत कराइए। इस एपिसोड के प्रसारण के समापन पर स्क्रीन पर आपको हमारा पूरा पता, ईमेल आईडी और व्हाट्सएप नंबर दिखाया जाएगा। आप अपने संदेश इन तीनों माध्यमों में से किसी भी माध्यम से हम तक पहुंचा सकते हैं। हम आपके विचारों का स्वागत करेंगे, आपके विचारों का इंतज़ार करेंगे। और हाँ, एक बात फिर से बतला दें कि विविध में यदि आपके साथी, आपके परिवार का कोई सदस्य या आप जैसा ही कोई अन्य श्रोता या दर्शक अपनी बात रखना चाहे तो हम उसका भी अभिनंदन करेंगे। तो देवियों और सज्जनों, बहनों और भाइयों, आज का यह काव्य कुंज का एपिसोड यहीं पर समाप्त होता है। कवि राजीव शर्मा को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।